Hi everyone, and today I'm going to show you how can you solve seven seven point one का question number four. Check whether the five minus two, six, four and seven minus two are the version vertices of isosceles triangle. तो यहाँ हमारे पास तीन पॉइंट दे रखे हैं, five minus two, six, four and seven minus two. इसको हम ट्रायंगल के वर्टिसेस मानेंगे और चेक ट्रायंगल के वर्टिसेस मानेंगे और चेक करेंगे कि क्या ये isosceles triangle के वर्टिसेस है या नहीं है। तो isosceles triangle क्या होता है, जिनके दो साइड बराबर होती है, कोई भी दो साइड इक्वल होती है। तो सबसे तो हमने सबको इसको ए मान लिया, इसको बी मान लिया, उसको सी पॉइंट मान लिया, ठीक है। और इसको कुछ इस तरीके से मैंने ट्रायंगल बना के दिखा दिया है। अब आपको चेक करना है कि इसकी दो साइड कोई भी इक्वल है या नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या निकालना होगा, A B, B C and A C निकालना होगा डिस्टेंस फॉर्मूले से, ठीक है। ये लेंथ निकालनी होगी इनकी। तो ए बी निकालने के लिए ए बी के ए के पॉइंट है five minus two and B के पॉइंट है सिक्स और फोर। तो ए बी निकालने के लिए डिस्टेंस का फॉर्मूला लगाएंगे जो कि होता है हमारा x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। इसमें आगे पीछे भी कर सकते हैं क्योंकि स्क्वायर है तो वो आगे पीछे भी करके कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है इसमें फॉर्मूले में। अब इसमें एक्स वन ये हो गया, वाई वन ये हो गया, एक्स टू ये हो गया और वाई टू ये हो गया। सिंपली पुट कर देंगे इसमें x two minus x one यानी कि सिक्स माइनस फाइव का square and y two minus y one यानी कि four minus minus plus two का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा वन, ये सिक्स माइनस फाइव हो गया हमारा वन और फोर प्लस टू हो गया हमारा सिक्स। तो वन का स्क्वायर सिक्स का स्क्वायर कितना हो गया हमारा वन प्लस थर्टी सिक्स यानी कि square root of thirty six thirty seven units. A B निकल गया square root square root of thirty seven. फिर बी सी निकालेंगे, दूसरी साइड निकालते हैं, ये वाली साइड निकाल लेते हैं। तो बी सी के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, बी के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं हमारे सिक्स और फोर एंड सी के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं हमारे seven and minus two. C के जो वर्टिसेस दे रखे हैं इसके कोऑर्डिनेट। तो यानी कि इसमें एक्स वन इसको वाई टू मान लेंगे और इसका एक्स टू और इसको वाई टू मान लेंगे। बी सी निकालेंगे, ट्रायंगल डिस्टेंस के फॉर्मूले में पुट कर देंगे। X two minus x one यानी कि सेवन माइनस सिक्स का square, y two minus y one यानी कि माइनस टू और माइनस फोर का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा हमारा वन का स्क्वायर और माइनस सिक्स का स्क्वायर। ये हो जाएगा हमारा वन का स्क्वायर वन माइनस सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, अगेन आ गया हमारा रूट थर्टी सेवन यूनिट। तो as you can see that कि दो साइड हमारी पहले यहीं इक्वल आ चुकी है, तो हमें आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों जाए आगे बिना फालतू का, क्यों स्मार्ट वर्क करो, क्यों जाना है हमें बिना फालतू का, तीसरी साइड क्यों निकालनी है जब दो साइड, अगर तीसरी साइड भी इक्वल आ जाती है तो वो इक्विलेटरल हो जाएगा, तो इक्विलेटरल निकालने का कोई पॉइंट ही नहीं बनता है। तो हम जैसी दो साइड इक्वल आ जाती है तो हम कह सकते हैं since A B equal to B C, therefore two sides of triangle of the triangle are equal in length, hence the vertices are the points of isosceles triangle. This is how you can solve this question. Hope you like it. Subscribe for more video and let's move to the next question.